मेरे जैसे काफी सारे न्यू यूट्यूबर्स होंगे जिन्होंने अपनी चैनल यहाँ पे नई नई स्टार्ट की होगी, ठीक है, अपनी जर्नी स्टार्ट की होगी, ठीक है, बट उसमें एक गलती करते हैं और उनके वजह से हमारे वीडियोस का मतलब व्यूज आना, रैंकिंग सब कुछ बिल्कुल लो हो जाता है फ्रेंड्स, माइनस पे चले जाता है, ठीक है। जैसे ही हम दिन में पांच भी शॉर्ट्स अपलोड करते हैं, ठीक है, तो सिर्फ दो व्यूज, पांच व्यूज, आप मान लो ज्यादा से ज्यादा पंद्रह व्यूज आते हैं। हम कितने भी अच्छे कंटेंट बना लेंगे बट हमारे व्यूज नहीं आएंगे। तो उसके पीछे गलती हमारी ही होती है, क्योंकि मैं भी आपकी तरह मतलब मैंने भी अभी थोड़ी टाइम पहले ही अपनी यूट्यूब पे जर्नी स्टार्ट की है, ठीक है, और मैंने भी ये गलती दो तीन बार फेस की है। मुझे लगा कि मैं आपके साथ शेयर करूं ताकि आप लोग वो गलती ना करो, ठीक है। I hope आप मेरे से आगे बढ़ सकते हो, ठीक है। तो मैं आप लोगों को एक अच्छा सा सजेशन देने आई हूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने कई बार मतलब जैसे मैं कुकिंग रिलेटेड वीडियो शेयर करती हूँ या मैं कहीं पे एक्सप्लोर करती हूँ तो उन रिलेटेड वीडियो शेयर करती हूँ, ठीक है। उसमें मैं या तो वीडियोस बनाने में सॉन्ग को ऐड करती हूँ, ठीक है, कोई भी हम सॉन्ग उठा रहे हैं, ठीक है, वो डाल देती हूँ, ठीक है। उसमें मुझे कॉपी आता है तो नॉर्मल कॉपीराइट आए तो उसमें कोई इशू नहीं है, आप उसको यूट्यूब क्रोम पे जाके सॉन्ग को चेंज कर सकते हो, ठीक है, या फिर आप म्यूट भी कर सकते हो, तो उससे आपका कॉपीराइट है वो हट जाएगा, वो बिल्कुल भी आपका इम्पैक्ट नहीं करेगा कोई भी चैनल में, या कोई भी आपका मतलब चैनल बैन नहीं होगा या कुछ भी प्रॉब्लम्स नहीं होगी। उसमें सिर्फ कॉपीराइट में ये प्रॉब्लम्स होती है कि यूट्यूब आपको कॉपीराइट देता है, बट उससे ये होता है कि जो आपका अर्निंग होगा वो जो मेन पर्सन होता है सॉन्ग का, ठीक है, उसको जाएगा वो पूरा, ठीक है, आपको कुछ नहीं मिलता। बट हाँ, आपकी वीडियो एज it is रहेगी, आप प्लीज उस वीडियो को डिलीट मत मारो कभी भी कॉपीराइट आए तो। कॉपीराइट आया हुआ वीडियोस आप डिलीट मारोगे तो यूट्यूब को ये नोटिफिकेशन जाएगा कि देखो इन्होंने ये वीडियोस डिलीट मार दी, किस लिए, इस वीडियो में कोई ऐसा खास होगा जो उन्होंने डिलीट मार दी। तो आपका जो रैंकिंग होता है ना वो बिल्कुल डाउन हो जाता है फ्रेंड्स। आपको वो मेहनत करने में दोबारा से एक से डेढ़ महीना लग सकता है, ठीक है। उस स्टेज पे पहुंचने के लिए दोबारा से बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, बहुत सारी न्यू न्यू कंटेंट लाने पड़ेंगे, तब जाके आप दोबारा से वो स्टेज पे पहुंच सकते हो, ठीक है। तो फ्रेंड्स, कभी भी कॉपीराइट आए तो आप अपना एज it is रहने दो, या तो सॉन्ग चेंज कर दो, ठीक है, या तो सॉन्ग को आप म्यूट कर दो, या फिर कोई इशू नहीं है, कॉपीराइट आया है, नॉर्मल कॉपीराइट है तो आप वीडियो को एज it is रख सकते हो, ठीक है। बस आपको ये है अर्निंग नहीं होगी, उससे कुछ पैसे नहीं आएंगे, बट हो सकता है वो काफी लोग देख रहे हैं तो उससे आपके सब्सक्राइबर बढ़े, ठीक है, तो वो चीज होगा। हाँ, copyrightstrike आए वो चीज अलग है फ्रेंड्स, पर नॉर्मल कॉपीराइट में कभी भी आप वीडियो या शॉर्ट्स को डिलीट मत करो।
सेकेंड थिंग्स, हम ये सोचते हैं फ्रेंड्स कि हम कई बार वीडियोस बनाते हैं, ठीक है, जैसे मैं भी वीडियोस बनाती हूँ, कुकिंग रिलेटेड में बनाती हूँ, मैंने वीडियो अपलोड कर दी, हो सकता है उसमें कभी कभार वॉइस इशू आ जाता है, ठीक है, या फिर एडिटिंग उसमें कोई प्रॉब्लम होती है, तो हम चार या पांच दिन के बाद वो वीडियोस ओपन करते हैं और देखते हैं, हमें लगता है यार इसमें तो वॉइस प्रॉब्लम है या फिर इसमें वीडियो एडिट अच्छी नहीं हुई, हम क्या करते हैं उस वीडियो को डिलीट कर देते हैं। ये चीज बिल्कुल भी मत करो। आपको लगता है आपकी वीडियो में कोई प्रॉब्लम्स है तो आप उस वीडियो को अनलिस्टेड कर दो, बट डिलीट मत करना। भूल के भी आप ये गलती करोगे फ्रेंड्स, आपकी पूरी मेहनत पानी में चली जाएगी। आपको रिक्वेस्ट है, जो भी न्यू यूट्यूबर्स है प्लीज अपने वीडियो को डिलीट बिल्कुल मत करो। डिलीट करोगे न्यू कंटेंट दोबारा से आपको लाना पड़ेगा, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, दोबारा से वो ही स्टेज पे आपको पहुंचना पड़ेगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो इस चीज को आप जरूर ध्यान रखना। और ये इन्फॉर्मेशन वीडियोस आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना। आगे ऐसे ही अच्छी अच्छी न्यू वीडियोस के साथ मैं मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक बाय बाय।